नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। आप सभी ने मेरे पुराने पिछले कुछ वीडियोस जरूर देखे होंगे जिसमें मैंने कुछ बहुत इंपॉर्टेंट कैलकुलेशंस आप सभी को बताई थी। गुजरात इलेक्शंस के बारे में हमने एक ही वीडियो पे बात करी थी जिसमें मैंने पूरा क्लियरली एक्सप्लेन कर दिया था कि गुजरात के इलेक्शंस में यहाँ पर देखा जाए तो बीजेपी का ही नंबर आने वाला है और बीजेपी ही इलेक्शंस यहाँ पर जीतते हुए दिखाई देगी। रिजल्ट आप सभी के सामने ही है, बीजेपी ने इलेक्शंस जीत भी लिया है और शपथ ग्रहण समारोह भी यहाँ पर संपन्न हो चुका है और आने वाला कार्यकाल भी बीजेपी के लिए ठीक जाता हुआ दिखाई देता है। बहुत ज़्यादा कोई बड़ी दिक्कत, कोई बड़ी परेशानी यहाँ पर नहीं दिखाई देती। बीच बीच में छोटे मोटे इश्यूज रहेंगे, उसके बारे में मैं आपको समय आने पर ज़रूर अपडेट करने की कोशिश करूंगा। दूसरी चीज यहां पर देखा जाए तो मैंने एक और कैलकुलेशन करी थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि ये वो समय है जहां पर आप सभी को बीमारियों को लेकर के बहुत ज्यादा सचेत रहने की जरूरत है, बहुत ज्यादा सावधान रहने की जरूरत है और साथ ही साथ इस समय के दौरान में मौसम में बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे। ये बिल्कुल क्लियर मैंने आपको कहा था कि सर्दी, गर्मी, बारिश, बादल सारी चीजें देखने को मिल, मिलते हुए नजर आएंगी और कुछ वैसा ही यहां पर समय चल रहा है जहां पर पुणे में सडनली बारिश हमें देखने को मिल गई, एक तरफ कड़ाके की सर्दी हमें देखने को मिल रही है, राजस्थान में हल्का हल्का बादलों का मौसम यहां पर देखने को मिल रहा है और कुछ इलाकों में उमस और गर्मी का भी माहौल यहां पर दिखाई दे रहा है। मतलब कि सर्द गर्म वाला जो मौसम जो मैंने आपको कहा था वैसा ही यहां पर देखते हुए दिखाई दे रहा है। और सडनली अब देखिएगा कि कुछ ही दिनों में एकदम से राइज करेगी सर्दी, जो कि चुभती हुई सर्दी रहेगी, जो कि एकदम से इंपैक्ट देगी और उसकी वजह से हमें थोड़ा सा बीमारियों को लेकर के सचेत रहने की जरूरत पड़ेगी। बर्फबारी यहां पर शुरू हो चुकी है ऑलरेडी और बर्फबारी और ज्यादा तेज होते हुए नजर आएगी। इस तरह के योग भी यहां पर दिखाई देते हैं। तो कुछ जगह पर बहुत ज्यादा परेशानी रहेगी और कुछ जगहों पर मौसम काफी ज्यादा वियर्ड बिहेवियर लेकर के यहां पर चलता हुआ नजर आएगा। इसीलिए हम सभी को सेहत को लेकर के बिल्कुल भी लापरवाही नहीं करनी है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। जितना हो सके सेहत का पूरा पूरा फायदा उठाइएगा, मतलब मौसम का पूरा पूरा फायदा उठाइएगा और सेहत को सही रखने की कोशिश जरूर से करिएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। एक और बड़ी कैलकुलेशन जो मैंने यहां पर आपको करके बताई थी कि तीसरी भविष्यवाणी जो यहां पर सही क्लियरली होते हुए नजर आती है वो यहां पर दिखाई देती है। अभी चीन और ने जिस तरह से एक गलत हरकत यहां पर करने की कोशिश करी, मैंने पहले भी कहा था कि चंद्र ग्रहण के बाद इस तरह की स्थितियां बनेंगी कि भारत की सीमाओं पर कहीं ना कहीं परेशानियां उत्पन्न हो सकती हैं और वैसा ही यहाँ पर देखने को मिला कि भारत की सीमाओं पर कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिस्टर्बेंस यहाँ पर देखने को मिल रहा है, थोड़ी सी परेशानियां यहाँ पर देखने को मिल रही है और उसकी वजह से चीन और भारत के बीच में एक तनावपूर्ण स्थिति यहाँ पर पैदा होते हुए जरूर दिखाई देगी। ये स्थिति थोड़ी लंबी चलते हुए दिखाई देगी, अभी इसमें बीच बीच में ऑन ऑफ ऑन ऑफ होता रहेगा और चीन की ये हरकत आगे और भी ज्यादा खराब होते हुए नजर आएगी, आगे और भी ज्यादा बढ़ते हुए नजर आएगी। इसी तरह के योग यहां पर बन रहे हैं। अभी अभी कल के एनर्जी बूस्टर में भी मैंने आप सभी को कहा था कि आज का ये जो दिन है, इस दिन में इस तरह की किसी न किसी हरकत का होना यहाँ पर क्लियरली दिखाई देता है। कुछ इस तरह की हादसे, कुछ इस तरह की चीजें यहाँ पर होते हुए जरूर दिखाई देगी। और VedicAstrology की खासियत देखिए कि कितना सटीक कैलकुलेशन यहाँ पर बताने की कोशिश होती है हमेशा, कितना एक कह सकते हैं कि पॉइंट टू पॉइंट जब कैलकुलेशन करी जाती है तो उसके रिजल्ट्स भी उतने ही अच्छे यहाँ पर निकलने के चांसेस बन जाते हैं। और उम्मीद करूंगा कि आप सभी इन VedicAstrology के कैलकुलेशन के माध्यम से जो जो भी मैं कैलकुलेशंस आपको बताता हूं उसे आप समझने की कोशिश जरूर करते होंगे। खरमास की यहाँ पर शुरुआत होने वाली है। सूर्यदेव यहाँ पर राशि परिवर्तन करके जाने वाले हैं और खरमास यहाँ पर शुरू होने वाला है। धनु राशि में जैसे ही सूर्य पहुंचेंगे, मैंने ऑलरेडी बता दिया है कि देश और दुनिया में कुछ परेशानियां यहाँ पर उत्पन्न होना शुरू हो जाएगी। पॉलिटिकल स्ट्रक्चर में बहुत बड़े चेंजेस यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं या बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर देखने को मिल सकता है। इस तरह के योग यहाँ पर जरूर बन रहे हैं। एक चीज यहां पर जो मैं अभी आज की कुछ कैलकुलेशन कर रहा था तो कुछ यहां पर दिखाई दिया, वो बता देता हूं आप सभी को। भारत के वेस्ट में भी कुछ परेशानियां उत्पन्न होने वाली है, खासकर महाराष्ट्र के आसपास कोई बड़ा हादसा, कोई बड़ी परेशानी यहां पर आते हुए जरूर दिखाई देगी। इस तरह के योग यहां पर बनते हुए दिखाई देते हैं। यही प्रार्थना करूंगा ईश्वर से कि कोई बहुत ज्यादा गंभीर स्थिति यहां पर ना देखने को मिले और बहुत बड़ा नेगेटिव यहां पर कुछ भी एनवायरनमेंट क्रिएट ना हो। इसके अलावा देश की और दुनिया की जो मिलिट्री है स्पेशली उसका इस्तेमाल ज़्यादा होता हुआ नजर आएगा। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं तो कहीं ना कहीं सेना का इस्तेमाल ज़्यादा होता हुआ नजर आएगा। हर दूसरे दिन हमें सेना को लेकर के कोई ना कोई न्यूज़ देखने को मिल जाएगी, कोई ना कोई न्यूज़ यहाँ पर सुनने को मिल जाएगी। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। अभी आप अगर देखेंगे तो अमेरिका का नाम काफ़ी लंबे समय से थोड़ा सा शांत है, बट जल्द ही अमेरिका का नाम कहीं ना कहीं किसी न किसी खबर को लेकर के यहाँ पर सुनने को मिलेगा और वो नेगेटिव खबर होगी। ये बात भी क्लियरली दिखाई देती है कि अमेरिका के लिए भी समय जो है यहाँ पर पॉजिटिव तो नहीं दिखाई देता और यहाँ पर स्थितियां जो हैं वो उतनी ज़्यादा अनुकूल नहीं है अमेरिका के लिए जितनी होनी चाहिए। रिसेशन के दौर में हम एंटर कर रहे हैं और रिसेशन के दौर में जैसे जैसे समय आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे हमें परेशानियां धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। महंगाई धीरे धीरे बढ़ती हुई नजर आएगी और उसकी वजह से काफी ज्यादा फ्लक्चुएशन यहां पर देखने को मिलता हुआ नजर आएगा। कुछ ही दिनों बाद आप देखेंगे कि मध्य प्रदेश का नाम भी बहुत जल्दी सुर्खियों में देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश में कोई एक बड़ा हादसा होते हुए यहां पर जरूर दिखाई देगा। मध्य प्रदेश के यहां पर मैं अगर मैं बात करूं तो almost almost by end of December और स्टार्टिंग ऑफ द जनवरी जो रहेगा समय वो बहुत ज्यादा पॉजिटिव समय नहीं दिखाई देता मध्य प्रदेश के लिए और इस वजह से कुछ नेगेटिविटी यहां पर भी देखने को मिलेगी। सो महाराष्ट्र में और मध्य प्रदेश के आसपास दोनों एम से शुरू होते हैं और आप देखिएगा कि कहीं ना कहीं यहां पर स्थितियां जो हैं वो बहुत ज्यादा अनुकूल नहीं रहेगी। इस तरह के योग यहां पर बनते हैं।
इसके अलावा यहीं पर देखा जाए तो हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी को मैं कहूंगा कि उन्हें थोड़ा सा सेहत का ध्यान रखना चाहिए और प्लस बीजेपी के और दूसरे सदस्यों के लिए भी मैं एक ही शब्द का इस्तेमाल करूंगा कि ये समय सेहत को लेकर के थोड़ा सा सचेत रहने की जरूरत है, क्योंकि ऐसी कैलकुलेशन है कि किसी बड़े लीडर को सेहत को लेकर के कोई परेशानियां यहां पर देखने को मिल सकती हैं। पुतिन के बारे में तो हमने ऑलरेडी देख लिया है, वर्ल्ड में भी ये चीज़ें चल रही हैं कि दुनिया के या देश के किसी बड़े लीडर को कहीं ना कहीं हेल्थ को लेकर के कोई परेशानी यहाँ पर दिखाई देती है। और अगर kundli सही है, अगर मेरे पास जो कैलकुलेशंस हैं, मतलब जो जो kundli का डिटेल्स हैं वो सही हैं, तो जो कैलकुलेशंस निकल रही हैं वो यही इंडिकेट करती हैं कि कोई बड़ी परेशानी या कोई बड़ी बीमारी की योग यहाँ पर ज़रूर बनते हैं। और यही उम्मीद करता हूँ कि कोई बहुत ज़्यादा हानिकारक चीज़ें ना देखने को मिले या कोई बहुत बड़ा नुकसान यहाँ पर ना देखने को मिले। इसके अलावा एक और चीज़ मैं आप सभी को कहूँगा, बच्चों का विशेष ध्यान रखिएगा। ये जो समय है ये बच्चों के लिए थोड़ा सा नुकसान देता हुआ नजर आएगा, खासकर वो बच्चे जो तीन साल से छोटे हैं, तीन साढ़े तीन साल से छोटे बच्चों का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। दिसंबर और जनवरी का महीना आप सभी को बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। लापरवाही किसी भी चीज़ की मत करिएगा और अभी सडन ट्रैवल को अवॉइड करते हुए नजर आइएगा। अननेसेसरी वीकेंड्स आएगा, देखिए न्यू ईयर सेलिब्रेट करने जाएंगे, बट एडवेंचरस चीज़ों पर मत जाइएगा और अननेसेसरी कहीं पर भी ट्रैवल मत करिएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। आप सभी को मैं सेहत के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना के दे चुका हूं। 2023 में सेहत कैसी रहेगी, हेल्थ कैसी रहेगी आप सभी को बता चुका हूं। जॉब, करियर, फाइनेंस कैसा रहेगा बता चुका हूं। रिलेशनशिप और शादी के लिए समय कैसा रहेगा इसके बारे में भी मैं आप सभी को एक्सप्लेन कर चुका हूं। उम्मीद करूंगा कि आप सभी उन वीडियोस को देख करके, प्लान कर करके फिर धीरे धीरे आगे बढ़ने की कोशिश करते हुए नजर आएंगे। और आगे डेफिनेटली 2023 में कई सारी कैलकुलेशंस हैं जो कि मैं आप सभी को एक्सप्लेन करूंगा समय आने पर, और डेफिनेटली पूरी उम्मीद करूंगा कि वो सारी कैलकुलेशंस इसी तरह से सत्य होते हुए नजर आए और हमारा कैलकुलेशंस VedicAstrology के ऊपर हमेशा खरा उतरने की कोशिश करे। उम्मीद करता हूं कि वीडियो अच्छा लगेगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।